ठोकरें जहर नहीं है जो खा के मर जाऊंगा, ठाना है जो बचपन में वो करके दिखाऊंगा। और शायद आप लोगों को दिखने भी लगा होगा। साथियों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। PVR Study परिवार में 5,20,000 कैंडिडेट आज हो चुके हैं, जो कि स्टूडेंट के लिए ये मतलब बहुत बड़ी संख्या है, क्योंकि अगर नाच गाना कॉमेडी होता, कुछ गंदा सा चीज दिखाते होते तो ये संख्या कई गुना ज़्यादा हो सकती थी। बट यहाँ पढ़ाई होती है, काम की बात होती है ना। ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो कमेंट करिएगा, पहाड़ा याद करें 1 से लेकर के 99 तक, सिर्फ 10 मिनट के अंदर। हम 10 सेकंड में नहीं कहेंगे, ठीक है, 10 मिनट लगेगा और बिल्कुल करेंगे पक्का। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्या पता है आपको? सब पहले से पता है। आज पढ़ेंगे रेक्टेंगल। अब एक एक टॉपिक लेंगे, उसको पूरा कंप्लीट एकदम चटा देंगे आपको। कैसे देखिए, रेक्टेंगल यानी आयत, ये क्या चीज है, कौन सी बला है, पहचान रहे हैं ना, बहुत से लोग जानते होंगे। इसकी परिभाषा क्या है अगर कहीं पूछा जाए, बहुत काम की चीज है, याद रखना। क्या है रेक्टेंगल, परिभाषा इसकी क्या होगी बताएंगे। डेफिनेशन बोलते हैं इंग्लिश में, एरिया एंड पेरीमीटर, यानी क्षेत्रफल और परिमाप। दिख रहा है, चार भुजाओं से घिरी ऐसी बंद आकृति जिसके सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। सम्मुख भुजाएं बराबर का मतलब ये होता है साथी मेरे कि अगर ये साइड इसकी 5 है सेंटीमीटर मान लो, तो ये भी 5 होगी, ये याद रखना, ठीक है। यानी सम्मुख भुजाएं, आमने सामने की भुजाएं क्या होती, बराबर होती है। अगर ये 4 सेंटीमीटर है तो ये भी क्या होगी, 4 होगी। बात समझ में आ गई सभी को? यानी ऐसी बंद आकृति या ऐसा चतुर्भुज, चतुर्भुज बोल सकते हैं इसको, क्वाड्रेटरल ना, जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। और एक और कंडीशन, क्योंकि एक से अधिक कंडीशन रखोगे ज्यादा बढ़िया रहेगा, तथा प्रत्येक कोण 90 अंश के होते हैं। क्या होते हैं? एवरी एंगल 90 के होते हैं। सभी कोण क्या होते हैं, 90 90 के होते हैं। समझ गए ना? एक तो सामने सामने की भुजाएं बराबर होंगी, दूसरा उनके एवरी एंगल 90 के होंगे, यानी समकोण होंगे, राइट एंगल होंगे। हो गई परिभाषा, किसी को कोई डाउट नहीं रे बाबा। चलिए एरिया देखते हैं। एरिया क्या होता है? किसी बंद आकृति द्वारा घेरे संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। ये हम रेक्टेंगल को टारगेट करके परिभाषा बता रहे हैं, ठीक है। वैसे कोई भी आकृति अगर ऐसी है तो उसने जितना क्षेत्र घेर रखा है वही उसका क्या होता है, एरिया होता नहीं, क्षेत्रफल होता है। जैसे देखिए आपका कमरा है, रूम ना, अगर कहा जाए आपके कमरे का क्षेत्रफल कितना है, तो चारों तरफ की जो दीवार है वो कितनी जगह घेर रही, मतलब वो कमरा कितना बड़ा है, कितना मीटर का है, कितना फीट का है, उसके ऊपर डिपेंड करता है उसका क्षेत्रफल। आपने देखा होगा गांव में खेत होते हैं, शहर में तो होते नहीं आजकल, उनमें मेड़े होती हैं, देखे हो मेड़? कुछ लोग तो मेड़ कटवा होते हैं गांव में, कट कट के निकालते रहते हैं उसी में से, वो बात अलग की है। चलिए मतलब की बात सुनिए। तो जो चारों तरफ मेड़ होती खेत की ना, उसके अंदर में जितना क्षेत्र होता है वो उस क्षेत्र का एरिया यानी क्षेत्रफल होता है। समझ में आया? हाँ, आगे बढ़े। चलिए, तो यहाँ से अगर नहीं समझ में आया तो हम थोड़ा सा फार्मूले के सामने चलते हैं। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई। क्यों लंबाई गुणा चौड़ाई क्यों होता है? आखिर यही क्यों होता है और कुछ क्यों नहीं होता है? देखो भैया, सिंपल सा बात यह है कि जो आयत है ना बाबू, ये भैया ये ऐसे होता है, ऐसे ऐसे है ना, ये सबाई दिखाता है ना पक्का। तो होता क्या है कि ये जो आयत है, ये मैंने क्षेत्रफल क्या बताया कि इसकी लंबाई चौड़ाई का गुणा करके क्षेत्रफल निकलता है। तो लंबाई मतलब इधर का पूरा निकाल लिया, लंबाई मतलब ये पूरा पूरा ले लिया, ये पूरा, और चौड़ाई मतलब चौड़ाई पूरा पूरा ना ये, तो फिर बचा क्या? जितना था पूरा सब तो कवर कर लिया ना। तो लंबाई चौड़ाई का गुणा करके क्या निकालते हैं? एरिया निकालते हैं। समझ गए? सूत्र होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, इसको इंग्लिश में बोलते हैं लेंथ इनटू ब्रेड्थ। अभी इनको एग्जाम्पल के साथ समझाएंगे, बस पूरा एंड तक क्लास को देखिएगा, कोई बीच में छोड़ के नहीं जाएगा। लास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल देने वाला हूँ, बस पाँच सात मिनट देखना है। रील में ज़िंदगी बर्बाद मत करिए यूट्यूब पे या किसी भी प्लेटफॉर्म पे। किसी आकृति के चारों भुजाओं का जोड़ परिमाप कहलाता है। परिमाप को इंग्लिश में पेरीमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेरीमीटर बोलते हैं। क्या? पेरीमीटर। ठीक है। किसी आकृति के चारों भुजाओं का जोड़ क्या कहलाता है? पेरीमीटर कहलाता है, यानी परिमाप कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर ये रेक्टेंगल है जो आपको दिख रहा है, इसकी ये साइड तीन सेंटीमीटर है और इसकी ये साइड फाइव सेंटीमीटर है, तो इसका पेरीमीटर क्या होगा जानते हो? हाँ, फार्मूला तो मैंने बताया ही नहीं, इसको लिख लिया होगा आपने, जैसे उसमें बता दिया था ना एल इंटू बी, वैसे इसमें क्या होगा? परिमाप, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। तो भाई साहब, अगर ये आकृति है जो आपको दिख रही है प्यार वाली, एकदम अच्छी वाली, अगर इसमें लंबाई आपकी मान लो, फार्मूला बनाने के लिए मैंने ए मान लिया और चौड़ाई को बी मान लिया, तो आप देखो लंबाई दो बार शामिल है, चौड़ाई भी दो बार शामिल है, तो परिमाप बराबर जानता हो क्या हो जाएगा? परिमाप यानी आप पी से इसे डिनोट कर सकते हो, पेरीमीटर बोलते हैं इंग्लिश में। तो दो बार लंबाई शामिल होगी तो ए प्लस ए, और दो बार चौड़ाई तो बी प्लस बी। ये बी बी नहीं है, दो बी जुड़ करके क्या हो जाएगा? टू बी। टू बी बोल रहा हूँ, टी बी नहीं बोल रहा हूँ। देखो इधर, तो ये जुड़ेगा तो टू ए धन टू बी, और यहाँ से टू कॉमन लोगे तो ए प्लस बी बनेगा, यानी दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई। यही होता है परिमाप का सूत्र। रटना नहीं है बैठ के, कुछ लोग रटता नहीं है। आयत का परिमाप बराबर दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई, आयत का परिमाप बराबर टू इंटू लंबाई धन चौड़ाई। अरे गधा आता कैसे ये देख लो ना। रटने का क्या, मैथ पढ़ी जाती है, नहीं पढ़ी जाती है, सीखी जाती है। तो सिखा रहा हूं मैं आपको, परिमाप कहाँ से निकला समझ गए?
कि किसी भी बंद आकृति की चारों भुजाओं का जो जोड़ है उसको परिमाप कहते हैं। खुली आकृति में भी आप कर सकते हो, सिचुएशन पर डिपेंड करता है, उसको बंद करना पड़ेगा कहीं ना कहीं से काल्पनिक रूप में। हाँ, तभी तो परिमाप निकाल पाओगे। मान लो कोई आकृति है, मैंने ये वर्ड यूज नहीं किया बंद आकृति, मान लो मैंने ये कोई आकृति है, ये कोई फिगर बना ऐसे ऐसे, तो आप क्या परिमाप निकालोगे इसमें बताओ? फिर ये कहानी अलग हो जाएगी, नॉर्मल परिभाषा नहीं रह गई। ठीक है, तो इसमें आप कुछ नहीं कहोगे, फिलहाल हम बंद आकृति इसलिए यूज कर रहे हैं। हाँ ओके, नॉर्मली लोग आकृति भी बोल देते हैं, बात सिर्फ समझने की है। तो अब चलिए कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। ये तो आप देख ही लिए हो। एक बार फिर से आपको ढेर सारी बधाई। इस समय इतना हालत खराब चल रहा है, फिर भी बच्चे हर महीने दस से पंद्रह हज़ार बच्चे जुड़ रहे हैं, है ना? बढ़िया है। डोंट जज a book with her cover. किसी किताब की कवर देख करके उसे जज मत करिए। जो कुछ लोग ऐसे हमें जज करते हैं, उनको पता नहीं अभी कुछ भी, अभी नादान है, बाद में बात करेंगे उनके बारे में। छोड़िए, जल रहे हैं जलने दीजिए, थोड़ा और लगाइए, सुलग जाए एकदम, छोड़िए उनको, आगे बढ़िए। देखिए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ है तो मैंने सोचा कि आपको थोड़ा बताऊँ, लेकिन टाइम नहीं है। तो देखो यहाँ पे क्या है, एक रेक्टेंगल है, समझिए क्या है, एक रेक्टेंगल है, इसे क्या बोलते हैं, रेक्टेंगल यानी आयत, आ, आयत है ना ये। इसका अगर आपको ये साइड दिया है सात सेंटीमीटर और ये साइड आपको दिया है चार centimetre, then find the area, find the area, comment करो फटा दे, फाइंड द पेरीमीटर. देखो बहुत इजी है, अगर इसकी लेंथ दिया है एंड ब्रेड्थ दिया है तो क्या होगा पता है आपको, आ, लंबाई गुणे चौड़ाई ना, सबको पता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो ये हो जाएगा, लंबाई कितना है सेवन, चौड़ाई कितना है फोर, इक्वल हो जाएगा ट्वेंटी एट सेंटीमीटर का स्क्वायर। याद रखना क्षेत्रफल में आप वर्ग इकाई जरूर लिखेंगे, इकाई अलग अलग हो सकती है, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, कुछ भी जो भी होगा। पेरीमीटर क्या होता है, अभी अभी फार्मूला बना था टू इंटू लंबाई धन चौड़ाई, यही बना था। तो टू इंटू लंबाई धन चौड़ाई, लंबाई कितना है भाई साहब सात, चौड़ाई कितना है चार, तो कितना जाएगा दो गुणा ग्यारह बराबर बाईस सेंटीमीटर। याद रखना यहाँ पे आपको वो नहीं लगेगा, क्या स्क्वायर नहीं लगेगा रे बाबा यहाँ पे स्क्वायर, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कहीं गुणा नहीं हो रहा, सिर्फ जोड़ा जा रहा डायरेक्ट। ओके समझ गए ना? किसी के मन में कोई डाउट कोई दुविधा तो मुझे बता दो। ये हो गया आयत खत्म। क्या क्या देखा, आयत क्या होता ये देख लिया, आयत की परिभाषा देख लिया, हाँ? परिभाषा, क्षेत्रफल, परिमाप, ये हो चुका रेक्टेंगल का। यहाँ पे देख लीजिए, बात कहानी सिखाई गई है।
इसी तरीके की हमारी कोशिश है दस दस मिनट की वीडियो में आपको सारी जानकारी अच्छे से दी जाए, एक एक फिगर के बारे में, जैसे आयत क्या है, वर्ग क्या है, समकोण त्रिभुज क्या है, विषमकोण त्रिभुज क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज, उसकी परिभाषा, क्षेत्रफल, area, means English Hindi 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 English दोनों करेंगे ना, तो ये सारे टॉपिक क्लियर होने चाहिए। देखो भैया, एक एक घंटे की जो लंबी लंबी क्लास चलती है ना, उसमें सब ये खो जाता है। क्यों? क्योंकि ऊपर तो हेडलाइन लिखी नहीं जाती, उसमें लिखी जाती है BASIC maths पार्ट नौ। तो कोई, हर कोई BASIC maths पार्ट नौ नहीं पढ़ता है। लोग सर्च करते हैं rectangle, what is rectangle, definition of rectangle, what is the area of rectangle, what is the perimeter of rectangle, यानी आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत क्या होता है, ये सब लोग खोजते हैं, खोजते हैं तो उनको मिलता है वीडियो। ठीक है, तो धन्यवाद। कोई भी शिकायत या सुझाव है तो कमेंट करके बताइएगा, और मिलते हैं फिर अगली क्लास में। इसी तरह अपना लाखों साथियों का प्यार और विश्वास बनाए रखें और जलने वाले को जलाते रहें।